नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल chulha में आप सभी का स्वागत है। आज हम बहुत ही टेस्टी sakarkandi का kheer बनाने जा रहे हैं, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। हमने यहाँ पे sakarkandi का kheer बनाने के लिए 300 ग्राम sakarkandi ले लिया है, आधा लीटर dhood, 6 टेबल स्पून चीनी और khesar के कुछ धागे को हमने दूध में पहले से ही भिगा के रख लिया है। चलिए तो sakarkandi का kheer बनाना शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पे sakarkandi को 2 बार पहले से ही पानी से अच्छे तरीके से धो लिया है। अब हम इस sakarkandi के ऊपर के छिलके को हटा लेंगे। इस तरीके के से चाकू की सहायता से हम सारे sakarkandi के छिलके को हटा लेंगे। अब हमने सारे sakarkandi से छिलके पूरी तरह से उतार लिए हैं। चलिए अब हम इसे एक बार अच्छे तरीके से धो लेंगे। धोने के बाद हम इसे उबाल लेंगे। अब हम sakarkandi को कुकर के अंदर डालेंगे और sakarkandi के डूबने तक पानी डालेंगे और कुकर के ढक्कन बंद करके हम इसे हाई फ्लेम में 4 सीटी आने तक उबाल लेंगे। अब हमारा sakarkandi है वो अच्छे तरीके से उबल चुका है। चलिए अब हम इस sakarkandi को प्लेट में निकाल लेते हैं। अब हम sakarkandi को प्लेट में निकाल लेंगे। अब हम अपने sakarkandi को ठंडा होने के लिए इसी तरीके से छोड़ देंगे और दूसरी तरफ हाई फ्लेम में दूध को उबाल लेंगे। अब हम यहाँ पे हाई फ्लेम में गैस ऑन कर लिए हैं और दूध को उबालने के लिए चढ़ा देते हैं। अब हमारा sakarkandi भी ठंडा हो चुका है। अब हम इसे बड़े बड़े पीसेस में कट कर लेंगे। इस तरीके से हम बड़े बड़े पीसेस में sakarkandi को कट करेंगे। sakarkandi को हमें बिल्कुल बारीक नहीं करना है, इस तरीके से बड़े बड़े पीसेस में कट करना है और सारे sakarkandi को इसी तरीके से हम कट करेंगे। आप देख सकते हैं दूध में भी उबाल आना शुरू हो चुका है। अब हम कटे हुए sakarkandi को उबले हुए दूध में डालेंगे और डालने के बाद गैस का फ्लेम हम हाई कर लेंगे और इसी तरीके से हाई फ्लेम में बीच बीच में चलाते हुए sakarkandi को पका लेंगे। अब हमारे sakarkandi को दूध में पकते हुए 6 मिनट हो चुका है और हमने इस तरीके से साइड में जो मलाई आ रही है उसे निकालते हुए बीच बीच में चलाते हुए sakarkandi का kheer तैयार कर रहे हैं। चलिए अब हम इसमें चीनी ऐड कर लेते हैं। चीनी डालेंगे, दूध में भीगा हुआ khesar डालेंगे और इसे चलाते हुए थोड़ी देर के लिए और पका लेंगे। इसी तरीके से साइड में मलाई है उसे निकालते हुए पकाइए। जब कभी भी sakarkandi का kheer तैयार कर रहे हैं तो उबले हुए sakarkandi का ही इस्तेमाल करें, इससे खीर है वो टेस्टी बनती है। अब हमारे sakarkandi को चीनी डालने के बाद हमने 2 मिनट के लिए और पका लिया है। अब हमारा टेस्टी टेस्टी sakarkandi का kheer है वो तैयार हो चुका है। अब हम गैस बंद कर लेंगे। अब हम sakarkandi के kheer को प्लेट में सर्व करते हैं।
अब हमारा sakarkandi का kheer है वो खाने के लिए पूरी तरह से रेडी हो चुका है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिए।